केंद्रीय विद्यालयों की ओर से नई शिक्षा नीति को अमल में लाया जा रहा है। बीकानेर के नाल में केंद्रीय विद्यालयों की मीटिंग में शिक्षा नीति पर प्रकाश डाला गया है। इस नीति के तहत विद्यालयों में बच्चों को बुनियादी शिक्षा उपलब्ध करवाने के लिए बाल वाटिका आरंभ की जा रही है। वहीं खेल के माध्यम से भी बच्चों को अध्ययन करवाया जा रहा है।
जन भागीदारी कार्यक्रम के तहत पूरे समाज में सब जगह सबको ये बताया जा रहा है कि किस तरीके से नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए बनाई गई है, जिसके तहत प्राइमरी एजुकेशन में निपुण और एफएलएन जैसी नई गतिविधियाँ उसमें जोड़ी गई हैं, जिसमें बच्चों की बुनियादी शिक्षा पे बहुत जोर दिया गया है।
है यहाँ पर कुछ शेप्स बनी है जिसमें बच्चों को खेल के माध्यम से शेप्स की जानकारी दी जा रही है। ये नई शिक्षा नीति के अंतर्गत यही हमें सिखाया जाता है कि बच्चों को खिलौने और खेल के माध्यम से ही शिक्षा दी जाए।
आज की जनरेशन में जो हमारी एजुकेशन नीड्स हैं, वो अभी जो हमें एजुकेशन सिस्टम ऑफर कर रहा है, उससे बहुत ज़्यादा है। तो जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है सर, वो हमें एक ओवरऑल डेवलपमेंट प्रोवाइड करने वाला है। वो बच्चों की स्किल बेस्ड डेवलपमेंट पे ज़्यादा ध्यान देगा। बच्चों की जो यूनिक कैपेबिलिटीज़ हैं, उनके यूनिक टैलेंट्स हैं, वो उनको ब्रिंग आउट करने में हेल्प करेगा।
एनईपी हमें बताता है कि हमको बस जो किताबों में लिखा है उसको याद नहीं करना, उसको पेपर दे के पास नहीं करना, बल्कि उसको डे टू डे लाइफ में भी इम्प्लीमेंट करना है। रट्टाफिकेशन से ज़्यादा वो ओवरऑल डेवलपमेंट में प्रमोट करता है। बच्चों को बैठा के रटा नहीं सकते, उसको समझा सकते हो और न्यू एजुकेशन पॉलिसी भी यही कर रही है।
अभी जो रिसेंटली एनईपी से एक जो चीज़ लॉन्च हुई है वो है no bag day. There will be nine days in a month जिसमें कोई बच्चा बैग नहीं लाएगा और उसको पढ़ाई के अलावा भी चीज़ें सिखाई जाएँगी, जैसे कि कोई लाइक एक इलेक्ट्रिशियन को बुला के कोई भी लाइक माइनर से माइनर प्रॉब्लम भी जो हम डिपेंड करते हैं लाइक एक, एक इलेक्ट्रिशियन के लिए, वो बच्चे भी कर सकेंगे सीखने के बाद प्रॉपर प्रिकॉशंस लेके। तो ये एक अच्छी चीज़ है, एटलीस्ट हम कुछ लर्न कर पाएँगे। ऑल्सो ये एक अच्छा मूड स्विंग भी होगा हमारे लिए, लाइक हम और कंसंट्रेट कर पाएँगे स्टडीज़ पे भी।